हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं Dr. Anand Vyas फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं सभी पढ़ाई में जोरों शोरों से लगे हुए हैं। Quality Management का सब्जेक्ट चल रहा है, थ्री यूनिट ऑलरेडी आप देख चुके हैं। फोर्थ यूनिट भी थर्ड यूनिट का ही थोड़ा एक्सटेंशन रूप में है। क्वालिटी के ऊपर बहुत सारे में बात होगी, बहुत सारी थ्योरीज में बात होगी, डिफरेंट डिफरेंट आइडियोलॉजीज पे बात होगी, सिक्स सिग्मा पे डिटेल में बात होने वाली है इस यूनिट में। काफी इंटरेस्टिंग और एक तरीके से कह सकते हो करियर ओरिएंटेशन के लिए भी ये काफी इंपॉर्टेंट यूनिट रहने वाली है। तो फोर यूनिट आइए अपन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले यदि अभी तक किसी ने नोट्स नहीं बनाए, अभी तक किसी ने कोई बुक परचेस नहीं करी है और अभी भी आप Operation Management की बुक्स तलाश रहे हैं जो आपको कहीं नहीं मिली है, तो हमने उसकी बुक सॉफ्ट कॉपी और Hard Copies दोनों में अवेलेबल करा रखी है। 849 में पूरा कंप्लीट सेवन बुक्स का सिलेबस आपको मिल रहा है और Hard Copies भी चाहिए तो वन सिक्स डबल नाइन में आपको अवेलेबल है। आइए अपन फर्स्ट टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं फोर्थ यूनिट में। फोर्थ यूनिट का फर्स्ट टॉपिक है क्वालिटी सर्कल्स। जो भी मैनेजमेंट में ऑडिट होती है, आप सबको पता ही है ऑडिट होती है तो कौन करता है वो? सर ऑडिटर करता है, एक्सटर्नल इंटरनल होता है, ठीक है। उसी तरीके से यदि हमको क्वालिटी इंप्रूवमेंट करना होता है तो हमको विसल ब्लोअर्स स्टार्ट करने पड़ते हैं। हमको कंपनी के अंदर ऐसे बंदों की रिक्रूटमेंट करनी होती है या ऐसे बंदों को जिम्मेदारी देनी होती है जो क्वालिटी कंट्रोल का काम करे। जो भी बंदा, जैसे हमारे मिस्टर पिंटू जी है ना, मिस्टर पिंटू जी पहले तो क्या थे, प्रोडक्शन इंचार्ज थे, लेकिन उनको कंपनी ने कहा कि आपकी सैलरी पाँच सौ रुपये बढ़ा दी जाती है और उसके साथ आपको क्वालिटी एश्योरेंस का काम भी देखना होगा। और उसके साथ वैसे तो प्रोडक्शन मैनेजर रहते हुए ये इनबिल्ड क्वालिटी रहती है, लेकिन इनबिल्ड सॉरी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, लेकिन एक्स्ट्रा कि दूसरे डिपार्टमेंट में, स्टोर डिपार्टमेंट में, मार्केटिंग डिपार्टमेंट में, चलो मार्केटिंग का थोड़ा अलग रख देते हैं, स्टोर डिपार्टमेंट में आ, आप परचेसिंग जो डिपार्टमेंट है वहां पर आपको क्वालिटी एश्योर करनी होगी। मिस्टर पिंटू को एक्स्ट्रा पॉइंट दिया गया, थोड़ा सा रिवॉर्ड अमाउंट में दिया गया। तो ये मिस्टर पिंटू क्या हो गए, हमारे क्वालिटी कंट्रोलर हो गए। और ये सारे लोग जो भी क्वालिटी कंट्रोलर का काम कर रहे हैं, यही सारे लोग क्या कहलाते हैं, क्वालिटी सर्कल के अंदर मेंबर्स कहलाते हैं। यानी quality circle a group of the member which work for organisation for improving the quality. Basically quality manager तो इसके अंदर इनबिल्ट पार्ट होता ही है। तो quality circles small groups of employee वो वॉलंटरी यूनिट। अब यहां पर तो बोला जाता है वॉलंटरी स्वेच्छा से, क्योंकि बुक के अंदर तो बोला जाएगा कि आप स्वेच्छा से जाके काम करेंगे, लेकिन भारतवर्ष एक ऐसा है जहां पर कभी भी किसी को भी काम करना पसंद नहीं है, सबको आराम चाहिए, सबको चाहिए कि ड्रीम इलेवन पे हम टीम बनाएं और हमारी लक पे बैठे बैठे शॉर्टकट से हम करोड़पति बन जाए, ठीक है। और regular basis of identify analyse small work related To the problem. This group aims to the improve overall quality. इस ग्रुप का एम क्या है? ओवरऑल क्वालिटी। लेकिन बुक के अंदर इसको वॉलंटरी लिखा है तो अपन भी इसको वॉलंटरी लिखेंगे कि ये लोग वॉलंटरी आगे बढ़ते हैं और कंपनी में, ऑर्गेनाइजेशन में क्वालिटी इंप्रूवमेंट का वर्क करते हैं। ठीक है, अब की कंसेप्ट क्या है इसमें? की कंसेप्ट अब जैसा कि बुक के अंदर लिखा है कि इसके अंदर वॉलेंट्री पार्टिसिपेशन होता है, यानी कि पार्टिसिपेशन कैसा होगा? वॉलेंट्री होगा। रेगुलर इनकी मीटिंग होगी कि चलिए इस हफ्ते ये करा, इस महीने ये करा, इस पंद्रह दिन में ये करा। एम्प्लॉय का ओवरऑल इन्वॉल्वमेंट होता है, हर एक एम्प्लॉय का इन्वॉल्वमेंट होता है। ठीक है, स्ट्रक्चर्ड प्रोसेस होती है, इनका भी एक पहले आइडियोलॉजी होती है। अभी अपन स्ट्रक्चर्ड प्रोसेस में आएंगे कि सबसे पहले नीड आइडेंटिफाई होगी, फिर प्रॉब्लम आइडेंटिफाई होगी, प्रॉब्लम आइडेंटिफाई उसका सॉल्यूशन आइडेंटिफाई होगा, आइडेंटिफाई करके उसको डिफरेंट इंटरवल्स पे अपन चेक करेंगे। डिफरेंट इंटरवल्स पे चेक करने के बाद अपन क्या करेंगे, डिफरेंट इंटरवल्स पे चेक करने के बाद उसमें से बेस्ट अल्टरनेटिव ऑप्शन चूज करेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो इसके आगे ही मैनेजमेंट एंड सपोर्ट की भी एक्टिविटी होती है। मैनेजमेंट एंड सपोर्ट की भी एक्टिविटी आपको मैनेजमेंट के थ्रू मिल जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, benefits of the quality circle. एक सेकेंड, हाँ, अब नेक्स्ट टॉपिक पे आ गया हूं, बेनिफिट्स। अब क्वालिटी सर्कल का बेनिफिट क्या है? तो क्वालिटी का इंप्रूवमेंट होगा, कॉस्ट का रिडक्शन होगा, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन रिसोर्सेज होंगे, कम्युनिकेशन बढ़ेगा, रेगुलर मीटिंग होगी, टीम बिल्डिंग होगी, यही सारे पॉइंट्स लिखने हैं अपन को। ठीक है, एम्प्लॉय का मोराल बढ़ता है कि हाँ हमने कुछ ऑर्गेनाइजेशन के लिए करा, क्योंकि स्वेच्छा से करता है। अब इसके कौन कौन से स्टेप्स हैं इस क्वालिटी को? सबसे पहले एक फॉर्मेशन किया जाएगा। फॉर्मेशन क्या होगा? अपनी टीम का फॉर्मेशन की भाई ये व्यक्ति मिस्टर पिंटू जो है बॉस रहने वाले, एम्प्लॉय रहने वाले, सबऑर्डिनेट, उस क्वालिटी सर्कल्स में। जैसे हमने एक डिपार्टमेंट बनाते हैं तो एक मैनेजर होता है, एक असिस्टेंट मैनेजर होता है, सुपरवाइजर होता है, लेबर होता है, फॉरमैन होता है, ऐसे ऐसे रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं। इसी तरीके से हम क्वालिटी सर्कल को फॉर्मेट करते हैं। फॉर्मेट यानी यहाँ पर फॉर्मेशन का काम है, सॉरी, है ना। फिर उनको ट्रेनिंग देते हैं कि ये क्वालिटी के एस्पेक्ट होते हैं, क्योंकि हर जने को हर चीज नहीं आती तो उसमें ट्रेनिंग की जाती है। फिर प्रॉब्लम का आइडेंटिफिकेशन किया जाता है। प्रॉब्लम यानी कि हमारे क्वालिटी लूप होल्स कहाँ कहाँ हो सकते हैं, प्रोबेबल कहाँ है और कहाँ कहाँ इसको इंप्रूवमेंट की जरूरत है। फिर उसका एनालिसिस सॉल्यूशन डेवलपमेंट किया जाता है, फिर उसको मॉनिटर किया जाता है और फिर रिकॉग्निशन भी दिया जाता है कि आपने बहुत अच्छा काम किया, बहुत बढ़िया बात है। अब नेक्स्ट आ जाते हैं टीक्यूएम। टीक्यूएम एक तरीके से तो वैसे तो operation management में एक पूरा का पूरा सब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ पर अपने एक टॉपिक के तरह दिया हुआ है इस सब्जेक्ट में Quality Management में। तो आजकल पीजीडीबीएम की हम जब क्लासेस लेते हैं तो Quality Management बंद हो गया, total quality management word use हो गया। तो सर क्या डिफरेंस है Quality Management और total quality management में? जब हम किसी प्रोसेस का बड़े ही ध्यान से और शांति से समझिएगा, जब हम किसी प्रोसेस का ओवरऑल टोटल क्वालिटी कंट्रोल करते हैं, यानी कि वो प्रोडक्ट जब हमारे मार्केट में आया मार्केट में आने से पहले वो क्या होता है, रॉ मटेरियल होता है। रॉ मटेरियल होने के बाद उसकी डिफरेंट प्रोसेसेस होती हैं, है ना। डिफरेंट प्रोसेस होने के बाद वो फिनिश गुड्स में ट्रांसफर होता है, ठीक है, फिनिश गुड्स में ट्रांसफर्ड होता है। यहां तक सेलिंग की पूरी प्रोसेस जाती है, यानी फिनिश गुड्स में ट्रांसफर होने के में भी उसका पैकिंग एक डिफरेंट क्राइटेरिया हो जाता है, ठीक है। अब डिफरेंट प्रोसेसेस हो सकती है किसी भी गुड्स की, one two three four five six, depend on the number of the nature of the product, sorry nature of the product के अकॉर्डिंग उसकी प्रोसेस फिक्स होती है। लाइक ये शर्ट बनानी है तो क्या होगी, कटिंग होगी, स्टिचिंग होगी, आयरन होगा, कलरिंग होगी, ठीक है, different different kinds of things इसके अंदर परफॉर्म होगी। वही अगर कार बनानी है तो उसकी प्रोसेस ज्यादा हो सकती है, कहीं में कम हो सकती है। और एक होता है रॉ मटेरियल परचेस। अब रॉ मटेरियल परचेस के अंदर क्या डायरेक्ट शर्ट बनाने के लिए रुई खरीदी गई, कॉटन खरीदा गया, या आपने वायर खरीदा, कॉटन से जो धागा बनाया है, आपने थ्रेड बनाया वो खरीदा है, तो चेक करना होता है। तो रॉ मटेरियल एक प्रोसेस हो गई। तो total Quality Management क्या है? total Quality Management ये कहता है कि रॉ मटेरियल खरीदने से लेकर जो फिनिश गुड्स बन रहा है, इसमें जो भी चीजें हो रही है, जो भी एक्टिविटी हो रही है, उसमें क्वालिटी चेक करना, उसमें क्वालिटी इवेल्युएट करना और उसमें क्वालिटी इंप्रूव करने की जो प्रोसेस है उसको total Quality Management बोलते हैं। समझ में आया? अब सर Quality Management क्या है? Quality Management में हम यहाँ पे रॉ मटेरियल तो आ गया, चलिए अब ये प्रोसेस में कंट्रोल कर रहे हैं, यहाँ पर पैकेजिंग में कंट्रोल कर रहे हैं, तो quality management, total quality management का थोड़ा सा कह सकते हो नेरो पार्ट है और total Quality Management एक ब्रॉडर एस्पेक्ट है, है ना, और Quality Management एक सब एस्पेक्ट है। पर बोलने की बातें हैं, दोनों चीजें एक ही होती हैं अगर प्रैक्टिकल लाइफ में जाया जाए, ठीक है। क्योंकि मेरा फर्ज है कि मैं आपको थोड़ा प्रैक्टिकल भी बताता चलूं, क्योंकि टोटल क्वालिटी, क्योंकि मैंने एक कंपनी में काम किया है तो वहां से मुझे पता है कि ये सारी चीजें जब धरातल पे जाती हैं, जब ग्राउंड रियलिटी में जाती है, तो Quality Management भी वही होता है, total Quality Management भी होता है, तो क्वालिटी सर्कल्स भी वही होते हैं। The total quality management is a comprehensive management approach. But book के अंदर एग्जाम में तो अपन को थ्योरी लिखनी होगी, है ना। Is a comprehensive approach that focuses on continuous improvement of processes, product and services to achieve long term customer satisfaction. TQM में मेन जो गोल रहता है वो कस्टमर सेटिस्फेक्शन अचीव करने का भी रहता है, क्योंकि क्वालिटी का एस्पेक्ट अपन ने क्या डेफिनेशन ले रखी है, जो आईज ऑफ द कस्टमर में जो एक्सपेक्टेड क्वालिटी होती है, अगर वो क्वालिटी हम अचीव कर पा रहे हैं तो हमारा प्रोडक्ट गुड क्वालिटी, और वो अचीव नहीं कर पा रहे तो बैड क्वालिटी। की प्रिंसिपल क्या है total Quality Management के, कि इसमें क्या होता है, कस्टमर फोकस होता है, कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट की बात होती है, एम्प्लॉय का इन्वॉल्वमेंट होता है, ठीक है, इंटीग्रेटेड सिस्टम होता है, यानी रॉ मटेरियल से लेकर फिनिश गुड्स तक इंटीग्रेटेड सिस्टम होता है। मैंने मैकडी का एग्जांपल दिया था, इसमें उनका टोटल क्वालिटी सर्कल्स चलता है, यानी कि जो वो पटेटो खरीद रहे हैं वहां से बनाने तक की एंड यूजर तक की जो प्रोसेस है वो बिल्कुल स्मूथ और सिमिलर रख रखी है, तो वो इंटीग्रेटेड सिस्टम है, ठीक है। Data driven decision making, ठीक है, Lay's chips same process follow करता है, है ना। यानी कि सारी चीजें बनाएंगे भी हम ही, प्रोड्यूस फिर उसको प्रोसेस भी हम ही करेंगे, फिनिश गुड्स तक भी, यानी एंड यूजर तक सारी चीजें हमारी होंगी। डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग होती है। टीक्यूएम के अंदर हर बात डेटा के ऊपर होता है, प्रिडिक्शन कम रहता है, है ना, अंदाजे से कम चलता है, जो डेटा कह रहा है उसके ऊपर पॉइंट ज्यादा होता है। लीडरशिप का कमिटमेंट होता है क्वालिटी प्रोवाइड कराने के लिए। अब टीक्यूएम की इंप्लीमेंटेशन की प्रोसेस वही है जो Quality Management की इंप्लीमेंटेशन की प्रोसेस है। सबसे पहले जो थिंग है क्वालिटी के अंदर आपको ये याद रखनी है कि टॉप मैनेजमेंट का कमिटमेंट होना जरूरी है। यदि टॉप मैनेजमेंट नहीं चाहता कि क्वालिटी इंप्रूव हो तो कभी भी क्वालिटी इंप्रूव नहीं हो सकती, क्योंकि उसको या तो वो क्वालिटी इंप्रूव करेगा या प्रॉफिट इंप्रूव करेगा, दोनों साइमल्टेनियसली कुछ ही यूनिट्स कर पाती है। ठीक है, तो टॉप मैनेजमेंट का कम्युनिकेट होना चाहिए, ट्रेनिंग चलनी चाहिए। इसके अलावा कस्टमर का फोकस होता है, प्रोसेस मैनेजमेंट होता है, कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट होता है, performance measurement, recognition and reward. ये मैंने इतना फास्ट इसलिए पढ़ा क्योंकि ऑलरेडी अपन ये प्रोसेस 10 बार ऑलरेडी मैं ये Quality Management में ही बार बार बता चुका हूं कि सबसे पहले प्रॉब्लम आइडेंटिफाई होगी, फिर सॉल्यूशन आइडेंटिफाई होगा, उसको डिफरेंट पैरामीटर्स पे चेक किया जाएगा, फिर इंप्लीमेंट किया जाएगा, फिर उसको मॉनिटरिंग होगी और फिर रिकॉग्निशन रिवॉर्ड की पॉइंट किया जाता है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हेडिंग आता है और इससे ऑलमोस्ट हर पेपर के अंदर क्वेश्चन भी बार बार देखने को मिलता है, वो है सिक्स सिग्मा। सिक्स सिग्मा क्या है? सिक्स सिग्मा है data driven methodology to improve the quality and efficiency of the process by identify, eliminating defects and reducing variability. It aims to achieve near perfect quality levels by the systematically analyzing, improving the process. अब ये नॉर्मल वर्ड में अंदर क्या है कि 99.9999% और भी 9, 4 9 और 6 9 लगा देना, है ना, इतने परसेंट एक्यूरेसी आप अचीव कर लो आपके प्रोडक्ट के अंदर। यानी कि एक सर्टेन हमने प्रोटोटाइप बनाया, एक सर्टेन क्वालिटी का स्टैंडर्ड फिक्स करा कि ये प्रोडक्ट जो है ये इतना टाइम होना चाहिए। लाइक कि आ, <coughs> ये जो मार्कर है, अब मान लेते हैं इसकी जो वर्किंग आवर है वो टेन थाउजेंड आवर्स होनी चाहिए, कि ये टेन थाउजेंड आवर्स वर्किंग में रहे तो ये चलते रहना चाहिए। अब टेन थाउजेंड आवर्स का हमने एक प्रोडक्ट बना दिया, ऐसे कितने प्रोडक्ट बनाए जाएं उनमें वो जीरो डिफेक्ट होना चाहिए, नहीं हर प्रोडक्ट टेन थाउजेंड आवर्स चलना चाहिए। तो ऐसा कितनी बार होना चाहिए? दस लाख में से केवल छह गलतियां अलाउड है। कितनी? दस लाख में से केवल छह गलतियां अलाउड रहती हैं तो उसको सिक्स सिग्मा का सर्टिफिकेट मिल जाता है। एक सेपरेट ऑर्गेनाइजेशन है जो सर्टिफिकेट बांटती है, लेकिन ये एक मेथडोलॉजी है। बेसिकली एक क्या है, एक मेथडोलॉजी क्वालिटी इंप्रूवमेंट के लिए, जिसमें ओवरऑल प्रोसेस को इंप्रूव किया जाता है, जिससे हम बिल्कुल मिनिमम वेस्टेज, बिल्कुल मिनिमम वर्नेबिलिटी या वेरिएबिलिटी तक पहुंच सके, जिसमें हमारा प्रोडक्ट जो है वो अप टू द मार्क है। अब मैंने पांच हजार प्रोडक्ट बनाए, पांच हजार में मेरे बीस परसेंट प्रोडक्ट डिफेक्टिव निकले, दस परसेंट प्रोडक्ट डिफेक्टिव निकले, तो मेरे को सिक्स सिग्मा नहीं मिलेगा। आपको सिक्स सिग्मा का क्राइटेरिया है कि दस लाख में से छह, दस लाख में से छह। तो एक बता देता हूं, डब्बा वाला, मुंबई के डब्बा वाला एसोसिएशन है जो डब्बा डिलीवरी का काम करते हैं, स्विगी जोमेटो जैसा नहीं कि इधर से प्रोडक्ट आ रहा है उधर जा रहा है, नहीं, बिल्कुल पहले ऐसे नहीं था। आ, जैसे बहुत सारे जो मुंबई कर्स हैं, है ना, बेसिकली वो अपने घर से जल्दी चले जाते हैं। क्यों जल्दी चले जाते हैं? क्योंकि सुबह ट्रेन जल्दी पकड़नी होती है, सारी चीज़ें जल्दी होती हैं, और जो लंच करते हैं वो 12 से 2 बजे के बीच में करते हैं। अब घर पे इतना जल्दी सुबह 4 बजे का बंदा निकल जाएगा तो वो खाना तो देंगे नहीं, और देंगे तो वो ठंडा हो जाएगा, दोनों ही प्रोसेस रहती थी। तो खाना दिया जाता था नौ साढ़े नौ बजे। तो तब तक क्या होता था कि मुंबई मेट्रो में भी जो भीड़ होती थी वो कम होना शुरू हो जाती थी, क्योंकि बहुत सारे लोग अपने दफ्तर पहुंच चुके होते थे। जब 9-10 बजे वो दफ्तर पहुंच जाते हैं, अपना काम करना शुरू कर देते हैं, तब वहां पर क्या होता है कि उनको जो फूड आता है वो घर से आता है। तो उसके लिए एक डब्बा वाला एसोसिएशन है जो मुंबई में काम करती है, वो लोकल ट्रेन की हेल्प लेती है और आपके घर से डब्बा पिकअप करके दूसरी जगह, मतलब आपके घर से डब्बा पिकअप करके जो आपका, जहां पर आपके हस्बैंड काम कर रहे हैं, मतलब आपके हस्बैंड मतलब कि जो व्यक्ति वो काम कर रहा है, है ना, वो वहां पर वो डब्बा पहुंचाने का काम करती है। और शाम को तो पति डब्बा लेकर आ ही जाएगा। तो रोज की एक्टिविटी होती है। तो उनका एश्योरेंस है कि 10 लाख में से केवल केवल एक बार भी वो गलती नहीं करते हैं। अब सोचिए वो 8वीं पास की स्टार्टिंग जब उनकी हुई थी तो उनका हायर क्वालिफिकेशन नहीं था, नहीं कोई बीटेक सीएस का कोई व्यक्ति उनके साथ था। एक कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूट है, गरीब लोगों का इंस्टीट्यूट था, और आज काफी मतलब फ्रूटफुल हो गया है, काफी बड़ा हो गया है, काफी स्टडी उसके ऊपर उन्होंने सिक्स सिग्मा अचीव किया था। इसका मतलब है कि उनका जो रिडक्शन वेस्टेज है वो 99.999% वो एक्यूरेट है, और इससे 0.000001% केवल डिफेक्ट होता है। यानी कि कभी आनंद का डब्बा मिस्टर पिंटू को मिल जाता है, मिस्टर पिंटू का आनंद को मिल जाता है, ये उसमें डिफेक्ट हो सकता है। ठीक है, तो सिक्स सिग्मा आपको समझ में आ गया। ये इसलिए इतना डिटेल में उतना टाइम लिया मैंने, एक डेढ़ मिनट, कि ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में बार बार पूछा गया है। तो आपको इसका कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब इसके की कंसेप्ट क्या है? की कंसेप्ट में इसके DMAIC डेमिक प्रोसेस ये फॉलो करते हैं। ये डेमिक प्रोसेस क्या है? Define, measure, analyse, improve and control. Define करो कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई होने वाली है, उसके प्रोजेक्ट का गोल क्या है और कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है, डिफाइन करो। इसके बाद मेजर करो डेटा, हमारे पास कितनी बेसलाइन है, हम कितना परफॉर्म कर सकते हैं, कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, मेजर करो। फिर एनालाइज करो, मेजर करने के बाद आपने उसको मेजर तो कर लिया, इसके बाद एनालाइज करो which one is the best way to perform a particular task. फिर एनालाइज करने के बाद उसको इंप्रूव करो, रेगुलर उसी टास्क को इंप्रूव किया जाए। और फिर इंप्रूव करने के बाद जब हमने परफेक्ट टास्क आइडेंटिफाई कर ली तो उसको कंट्रोल करो कि हमारे यहाँ कहीं पे भी डिफेक्ट नहीं होना चाहिए। तो क्या है, define, measure, analyse, improve and control. Next इनका क्रिटिकल क्रिटिकल टू क्वालिटी, ये की एब्स्ट्रैक्ट क्या कहते हैं कि कस्टमर इज द किंग, और ये मेजर फोकस रहता है इनका क्वालिटी के ऊपर, यानी कि एक क्वालिटी को एक की कंसेप्ट मानते हैं। की कंसेप्ट यानी कि आप ये नहीं कह सकते कि ठीक है विदाउट क्वालिटी हम प्रोडक्ट दे देंगे या हमारा डिफेक्टिव प्रोडक्ट में मार्केट में चला जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, लीनियंसी नहीं रखेंगे। क्रिटिकल बिल्कुल एश्योर्ड करते हैं क्वालिटी का। पर मिलियन अपॉर्चुनिटी, ये कह रहे हैं डिफेक्ट पर मिलियन अपॉर्चुनिटी।
दस लाख में से एक गलती ये बोल रहा है, पर छह तक में भी करोगे तब भी वही आता है, है ना। सिग्मा लेवल, सिग्मा लेवल एक कैपेसिटी सिक्स सिग्मा लेवल, जैसे इसमें सिक्स बोल रहा है ना, ये सिक्स उस दस लाख में से ही निकला हुआ है। सिक्स सिग्मा लेवल एक परसेंट बताता है, कैपेसिटी बताता है, ये इसके कंसेप्ट में आ रहा है। दस लाख में से छह गलतियां कर सकते हो। इसके बेनिफिट क्या होते हैं? अब क्वालिटी इंप्रूवमेंट होगा तो बेनिफिट क्या होंगे? एक तो क्वालिटी बढ़ेगी बढ़ेगी, है ना, कॉस्ट कम होगी, ऑप्टिमाइजेशन ऑफ द रिसोर्सेज होगा, कस्टमर सेटिस्फेक्शन होगा और प्रोसेस में एफिशिएंसी आएगी। अब इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा? वही क्वालिटी कंट्रोल, क्वालिटी सर्कल का भी सेम इंप्लीमेंटेशन है। सबसे पहले प्रोजेक्ट आइडेंटिफाई करो, फिर फॉर्म करो टीम को, फिर उनको ट्रेनिंग दो, फिर अप्लाई करो अपना डीएमएआईसी के प्रोसेस, डिफाइन मेजर, है ना, एनालिसिस, इंप्लीमेंटेशन, यहाँ पर define, measure, analysis, improve and control, ठीक है। ये वाली प्रोसेस आप अप्लाई करो, उसके बाद मेजर करो, रिपोर्ट और कंट्रोलिंग की एक्टिविटी करो और इसी को इंप्रूव करते रहो, ठीक है। सिक्स सिग्मा की प्रोसेस आपने ऑलरेडी देख ली है, लेकिन फिर से अपने पॉइंट है तो अपन देख लेते हैं, इसलिए कह रहा हूं बार बार इसके पॉइंट है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंट्रोडक्शन करना है अपन को प्रोसेस का, इंप्रूवमेंट का। वैसे आपको मेथडोलॉजी तो इसके समझ में आई गई है कि सबसे पहले हमको डिफाइन करना है, फिर मेजर करना है, फिर एनालिसिस करना है, इंप्रूव करना है और कंट्रोल करना है। अब इस मेथडोलॉजी को रेगुलर बेसिस पे हमको आ, क्या करना होता है, अपडेट करना होता है। अब इस अपडेट करने से हमारी क्या होता है, अपडेट करने से हमारी वही चीजें जो इसको इम्प्लीमेंट करने से एफिशिएंसी बढ़ती है, कॉस्ट रिडक्शन होता है, क्वालिटी इंप्रूवमेंट होता है, प्रोसेस इंप्रूवमेंट होती है, गुडविल इंप्रूवमेंट होती है, यही सारी चीजें। और अगर नेगेटिव में देखा जाए तो केवल बजट इसमें ज्यादा खर्चा होता है। अब six sigma in product development, अब देखिए सिक्स सिग्मा तो एक प्रोसेस में था कि एक डब्बे वाले ने यहां से डब्बा लिया और वहां डिलीवर करा। अब होता है प्रोडक्ट डेवलपमेंट में, प्रोडक्ट डेवलपमेंट में भी ये काफी जरूरी है क्योंकि रॉ मटेरियल कहां से खरीदा जा रहा है, कौन कौन से टूल्स एंड टेक्निक उसमें यूज किए जा रहे हैं, वो सारी चीजें। तो six sigma can be applied to product development, ensure new product meet high quality standard are free defect, satisfy customer need. यानी कि ये जो प्रोडक्ट डेवलपमेंट में अंदर भी एक क्रूशियल रोल प्ले करता है। यानी कि जब हम प्रोडक्ट परचेस कर रहे हैं, यानी कि प्रोडक्ट परचेस करना है यानी रॉ मटेरियल परचेस कर रहे हैं, तब भी हमको सिक्स सिग्मा का यूज करना चाहिए। इसी को बोला जाता है कि सिक्स सिग्मा प्रोडक्ट डेवलपमेंट में यूज हो रहा है। प्रोडक्ट डेवलपमेंट में उसका रॉ मटेरियल परचेस करना, प्रोडक्ट का डिजाइन आइडेंटिफाई करना, प्रोडक्ट की टेस्टिंग करना, ये सारी की सारी चीजें इसके अंदर आती है। इसके अंदर कौन कौन सी चीजें आती है? इसके अंदर define, measure, analyse, design and verify. अब देखना ये मेथोडोलॉजी प्रोसेस की मेथोडोलॉजी से अलग है। यहाँ पर डीएमए ए डीवी की मेथोडोलॉजी, डीएमए डीवी की मेथोडोलॉजी, या थोड़ा सा डिफरेंस है लेकिन अलग अलग। एक प्रोसेस में आपने मेथोडोलॉजी पढ़ी थी, प्रोसेस में आपने जब मेथोडोलॉजी पढ़ी तो वहां पे define, measure, analysis, improve and control आया। जब मैं प्रोडक्ट डेवलपमेंट में मेथडोलॉजी पढ़ रहा हूं तो define, measure, analyse, design and verify आया। अब define, measure, analyse and verify के अंदर क्या है? Analyse, define the option, the potential failures and the modes, develop design and specification to create prototypes, verify the final design. अब यहां पर मैंने एक प्रोडक्ट बना दिया, पहले तो डिफाइन करा कि ऐसा ऐसा प्रोडक्ट मुझे बनाना है, ये मेरा कंपनी का गोल है। अब सपोज अपन प्रोडक्ट बनाने के लिए हम कार बना लेते हैं, है ना, कार चलो, बाइक चलो छोड़ो, मोबाइल, लैपटॉप, लैपटॉप बना लेते हैं, है ना। लैपटॉप को एक आइडेंटिफाई करा कि इतनी जीबी रैम होनी चाहिए, ये गेमिंग के लिए पर्पज से बनाना है इस बजट के अकॉर्डिंग। फिर मैंने मेजरमेंट उसके टूल्स टेक्निक की कितने टाइम ड्यूरेशन तक तो चलना चाहिए, अठारह घंटे हमारे तो गेमर्स लगे हुए रहते हैं और एक घंटे का ब्रेक देते हैं, तो एटीन आवर्स तक वो हीट नहीं होनी चाहिए। एनालाइज मेजर करा, फिर उसके एनालाइज करा कि कौन से प्रोसेसर लगना चाहिए, कौन सी मेरे को इंटेल लेना है, क्या लेना है, कैसे वो मैं आइडेंटिफाई कर सकूंगा। फिर हमने उस प्रोडक्ट को बनाया, उसका फाइनली लैपटॉप को और कंप्यूटर को हमने डिजाइन करा, फिर उसको वेरीफाई करा। वेरीफाई यानी बेसिकली टेस्टिंग होता है। तो ये क्या है six sigma product development, define, measure, analyse, design and verify. आगे आ जाते हैं, बेनिफिट क्या है, हायर क्वालिटी प्रोडक्ट रहता है। नेक्स्ट, रिड्यूस टाइम करता है आपका, क्योंकि आप ऑलरेडी एक बेस्ट प्रोडक्ट मार्केट में लाते हो तो आपकी क्वालिटी हाई रहेगी, टाइम जो रहेगा वो रिड्यूस रहेगा मार्केट के अंदर, रिड्यूस टाइम टू मार्केट यानी कि मार्केट तुरंत कैप्चर कर लेगा। जब हाई स्ट्रेंथिंग का कोई प्रोडक्ट आएगा तो तुरंत मार्केट कैप्चर कर लेगा। एक सपोज मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको कि आज बाइक चल रही है, ठीक है, सत्तर अस्सी, जब टीवीएस के ले लेते हो तो नब्बे सौ भी वो क्लेम कर देते हैं, एवरेज दे रही है। अब एक क्वालिटी को लेकर कोई कंपनी आई कि अपन तो ऐसी टेक्नोलॉजी लाएंगे कि अपनी जो बाइक हैगी दो सौ का एवरेज देगी। कितने का एवरेज देगी? दो सौ का। पेट्रोल पे बात कर रहा हूँ, ईवी पे बात नहीं कर रहा हूँ। दो सौ का एवरेज देगी। उसने कहा बहुत बढ़िया यार, बहुत शानदार है। उसको टेस्ट किया गया, उसको इंप्रूव किया गया, उससे टेस्ट किया गया, फिर इंप्रूव किया गया। उन्होंने इस मेथोडोलॉजी से हंड्रेड परसेंट उन्होंने एश्योरेंस दिया। अब जैसे ही वो मार्केट में आएगी वो बाइक, उसकी लाख की डेढ़ लाख कर दी प्राइस। जैसे ही मार्केट में आई उसको मार्केट कैप्चरिंग में टाइम लगेगा नहीं लगेगा? क्यों? क्योंकि वो क्वालिटी दे रहा है। याद रखना, पांडव पांच ही भारी थे, दुर्योधन के सौ पे। यानी कि क्वालिटी जब भी आप प्रोडक्ट दोगे तो कम भी दोगे तो ज्यादा मार्केट में चलेगा, ज्यादा दोगे तो उसका कोई मतलब नहीं है, है ना। वो ज्यादा भी होंगे तो वो कुछ एक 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 रुपया, यानी कि या तो एक करोड़ का एक घर बेच लो या एक एक रुपए के सिक्के इकट्ठे करो एक करोड़ रुपए तक, तो डिपेंड करेगा कि कौन सी चीजें। एक बहुत अच्छी सी इसमें मेरे को बात एक ऑथर ने कही थी, मैं आपको बता देता हूं कि जो जो चीजें होती हैं, जैसे कि आप मान के चलिए क्या क्या चीजें होती है कि दिहाड़ी मजदूर होता है उसको रोज पैसा लगता है, बिजनेसमैन होता है उसको थोड़े टाइम में पैसा लगता है, जो एंटरप्रेन्योर होता है वो चार पांच साल में पैसा लगता है, लेकिन वो इतना पैसा बनाता है कि उसका पूरा जीवन चल सके, उसके परिवार चल सके, उसके आने वाली पीढ़ियां भी चल सके। लेकिन दिहाड़ी मजदूर जो रोज पैसा मांगता है उसके पास इतना पैसा कभी भी कलेक्ट नहीं हो पाता। तो हमेशा क्वालिटी जिसके पास होगी उसका मार्केट कैप्चर फास्ट होता है। तो कस्टमर सेंट्रिक डिजाइन होता है, है ना, लोअर डेवलपमेंट कॉस्ट होता है। नेक्स्ट क्या होता है, introduction design for the six sigma. अब एक तो अपन ने प्रोडक्ट डेवलपमेंट में देख लिया था, अब डिजाइन के अंदर देख लेते हैं। डिजाइन के अंदर प्रोएक्टिव अप्रोच होती है, वैसे प्रोएक्टिव अप्रोच होती है आज की तारीख के अंदर। यहां पर define, measure, analysis, design and verify, वही प्रोसेस अपन को ऑलरेडी फॉलो करनी है जो डेवलपमेंट में करी थी, क्योंकि यहाँ पे डिजाइन के अंदर भी सेम प्रोसेस है। वापिस बिल्ट इन क्वालिटी प्रोडक्ट हो जाएगा, कस्टमर को सेटिस्फेक्शन होगा, इंप्रूव क्वालिटी होगी, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन रिसोर्सेज होंगे, कॉस्ट रिडक्शन होंगे और टाइम रिडक्शन होगा। यही सारे अपन को पॉइंट कैप्चर करने। क्लियर हो रहा है ना? बहुत इजी सब्जेक्ट है, बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है। I hope मेरी सारी आइडियोलॉजी जितना भी मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं आपको समझ में आ रही होगी। अगर समझ में आ रही है तो कमेंट करके मुझे जरूर बता दें कि हाँ सर आप बोल रहे हो वो हमें समझ में आ रहा है। यदि कहीं गलती हो रही है, अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा तो फील फ्री टू कमेंट, आप मुझे बताइए कि सर समझ में नहीं आया, मैं अपने आप को इंप्रूव करने की कोशिश करूंगा, अपनी क्वालिटी इंप्रूव करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग आ जाती है अपनी बेंचमार्किंग। बेंचमार्किंग क्या है? बेंचमार्किंग है पर्टिकुलर सेट ऑफ स्टैंडर्ड है कि भाई साहब शर्मा जी के छोरे ने कितने बनाए सर, पिचासी परसेंट बनाए, तो आप पिचासी से ज्यादा लाओगे तो आपने अच्छा किया, आपने पिचासी से ज्यादा अच्छे नहीं लाए तो नहीं किया। तो बेंचमार्किंग है पर्टिकुलर काइंड ऑफ स्टैंडर्ड है जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन जैसे आईएसओ स्टैंडर्ड है, आईएसआई स्टैंडर्ड है, वो एक स्टैंडर्ड क्रिएट करती है, उसको बेंचमार्किंग कहते हैं। एक सिस्टमेटिक प्रोसेस होती है, कंपेरिजन किया जाता है हमारी कंपनी की क्वालिटी को, सर्विसेज को, प्रोसेस को, कि ये पर्टिकुलर टाइम इतने टाइम पीरियड में हो जाना चाहिए, पर्टिकुलर वर्क इतने टाइम पीरियड में हो जाना चाहिए, पर्टिकुलर प्रोडक्ट इतने टाइम पीरियड में बन जानी चाहिए, पर्टिकुलर प्रोडक्ट इतने वर्किंग आवर। जैसे आज एक पंखा लाए और उसकी लाइफ कहे कि ये तो छह महीने के लिए, तो आप कहेंगे ना चालवे। क्यों ना चालवे? क्योंकि आजकल के जो पंखे आ रहे हैं वो तीन साल, चार साल, पांच साल, एक एक साल की तो वारंटी आ रही है, है ना, तो वो ना चालवे। तो एक तरीके का क्या बेंचमार्क हो गया कि मिनिमम एक साल की तो आपको वारंटी देनी ही चाहिए। ठीक है, अब टाइप्स ऑफ बेंचमार्किंग क्या हुआ, टाइप्स क्या है, दो तरीके के होंगे, दो तीन तरीके के। आप तो इसको इंटरनल और एक्सटर्नल भी याद रख लोगे चल रहेगा। हमने खुद ने ही कोई सेट कर लिया है, जैसे हमने ही सबसे हैदराबाद टीम ने सबसे ज्यादा स्कोर बना लिया, तो वो क्या कहेगी अब हमारा स्कोर हमको तोड़ना है, तो वो इंटरनल बेंचमार्किंग हो गई। एक्सटर्नल किसी और ने सेट किया था और आप उसको क्रैक करने पर जा रहे हो तो एक्सटर्नल हो गई। अब इसी को internal benchmarking, competitive benchmarking, functional benchmarking, यानी कि इतने टाइम पीरियड के अंदर ये एक्टिविटी होना चाहिए। ठीक है, इंटरनल एक्सटर्नल इसका परफेक्ट है ना। स्टेप्स इन बेंचमार्किंग, सबसे पहले स्टेप्स के अंदर क्या है कि सबसे पहले हमको तो आइडेंटिफाई करना है किसके लिए बेंचमार्क करना है, हमको प्रोडक्ट के लिए करना है, टाइम के लिए करना है, क्वालिटी के लिए करना है, नंबर ऑफ प्रोडक्शन के लिए करना है, सर्विस के लिए करना है, प्रोसेस के लिए करना है, किसके लिए करना है, है ना। उसके बाद बेंचमार्किंग का गोल क्या है, ये बेंचमार्किंग हमको क्यों अचीव करनी है, इस बेंचमार्किंग के क्या बात हमको आईएसआई स्टैंडर्ड मिलने वाला है, आईएसओ स्टैंडर्ड मिलने वाला है, <coughs> क्वालिटी इंप्रूवमेंट होने वाली, एफिशिएंसी इंप्रूवमेंट होने वाली, सॉरी है ना।
है ना। तो ये सारी की सारी चीजें हमको बेंचमार्किंग का गोल आइडेंटिफाई हुआ। इसके बाद हम हमारे पैरामीटर्स उसके फिक्स कर देते हैं कि बेंचमार्किंग का पैरामीटर होने वाला है। फिर डेटा हम कलेक्ट करते हैं, एनालिसिस करते हैं और डेवलप करते हैं एक एक्शन प्लान, और फिर फाइनलाइज कर देते हैं कि ये हमारा बेंचमार्किंग है और इसको मॉनिटर रिव्यू करते रहते हैं। अब बेनिफिट क्या है, एक गोल्स आइडेंटिफाई हो जाता है, क्लियर रहता है विजन, है ना, इंप्रूव होती है प्रोडक्शन, इंप्रूव हम कंपेयर कर सकते हैं, डेटा गैदर हो सकता है और इनोवेशन को हेल्प मिलती है कि उन्होंने ऐसे किया था तो अपन भी कैसे कर सके। जैसे जियो फोर जी लेकर आया, उसके बाद सब में होड़ मच गई कि अब हम भी फोर जी लेकर आएंगे, है ना, हम भी थ्री जी पे नहीं रहेंगे, अब हम भी फोर जी लेकर आएंगे। तो क्वालिटी फंक्शन डिप्लॉयमेंट, ये वाला जो पॉइंट था क्वालिटी फंक्शन डिप्लॉयमेंट का, ऑलरेडी अपन ने थर्ड यूनिट के अंदर डिटेल में पढ़ा है कि क्वालिटी फंक्शन डिप्लॉयमेंट एक नैरो प्रोसेस होती है, स्ट्रक्चर्ड प्रोसेस होती है, जो कस्टमर के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जब हम प्रोडक्ट डेवलपमेंट करते हैं तो वो क्वालिटी फंक्शन डिप्लॉयमेंट में होती है। ऑलरेडी मैंने थर्ड यूनिट के अंदर इसकी एक की कंसेप्ट, सारी चीजें, स्टेप्स बता चुका हूं, है ना। तो आप थर्ड यूनिट देख लेना क्योंकि यहां पर ऑलरेडी ये सारी चीजें रिपीट हो रही है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में जुड़ जाता है क्योंकि ये थर्ड यूनिट में भी है, फोर्थ यूनिट में भी है। तो क्वालिटी फंक्शन डिप्लॉयमेंट आपको अच्छे से पढ़ लेना है। इसके बाद टगुची मेथड भी मैंने उसके अंदर बता दिया है। तो Taguchi method, quality function deployment, इसके स्टेप्स, ये सारी की सारी ऑलरेडी थर्ड यूनिट में हो गई है, इसलिए मैं यहां पर इसको केवल आगे बढ़ता हुआ जा रहा हूं। अब नेक्स्ट आ जाता है total productive maintenance. Total productive maintenance में मैं जब मैं जाता हूं तो क्या है, ये एक होलिस्टिक अप्रोच है इक्विपमेंट मेंटेनेंस में that aims to achieve the perfect production by preventing breakdowns, defects and accidents. अब टोटल प्रोडक्टिव मेंटेनेंस क्या है? टोटल प्रोडक्टिव मेंटेनेंस बेसिकली एक आइडियोलॉजी है जिसमें हम अपने प्रोडक्ट को एक वेल रखते हैं। जैसे कि हमारे पास एक कार है, हमारे पास एक बाइक है, तो हम क्या रखेंगे कि इसको टनाटन रखा जाए। कैसे रखा जाए? टनाटन रखा जाए, यानी कि उसकी जो सर्विसिंग है वो टाइम पे हो, उसके जो ब्रेक्स हैं, क्लच हैं, उसको टाइम पे हम चेक करें, फिल्टर्स जितने भी कार में लगते हैं उसको चेक करें, जो ऑयलिंग होती है वो बराबर चेक करा जाए। तो वो क्या कहलाता है? टोटल प्रोडक्टिव या प्रोडक्शन मेंटेनेंस, है ना। इसके अंदर हम हमारे प्रोडक्ट को डिफेक्ट फ्री रखने की कोशिश करते हैं, उसकी ओवरऑल बार बार सर्विसेज कराते हैं, तो वो टोटल प्रोडक्टिव मेंटेनेंस कहलाते हैं। एक होलिस्टिक अप्रोच है जो परफेक्ट करती है, प्रिवेंटिंग ब्रेकडाउन देती है, जो डिफेक्ट्स में हमको एम्प्लॉय को आगे बढ़ाती है। क्लियर हो गया? मतलब डिफेक्ट को आगे बढ़ाती है, मतलब कहा कि डिफेक्ट आने नहीं देती, उससे पहले हम उसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं। क्लियर हो गया? तो इसके की कंसेप्ट क्या है? इसका की कंसेप्ट है कि ऑटोनॉमस मेंटेनेंस, यानी कि कोई बोल नहीं रहा कि 4000 किलोमीटर के बाद गाड़ी की सर्विसिंग कराओ, लेकिन हमारी इच्छा है 4000 हो गए, 10000 हो गए, 5000 हो गए, अब हमको गाड़ी की ऑयल चेंज करवा देना है, उसको एक बार मेंटेन करा देना है। और प्लान रहता है, यानी कि हर 3 महीने बाद, 6 महीने बाद, 5000 किलोमीटर, 10000 में। और फोकस किस पे करते हैं? इंप्रूवमेंट पे, क्वालिटी के ऊपर मेन फोकस रहता है, जिससे क्या इंप्रूव होती है? सेफ्टी।
बेसिकली किसके करी, करी जाती है, सेफ्टी के लिए, ठीक है। अब इसके पिलर्स क्या हैं, इसके की कंपोनेंट्स वही हैं, क्वालिटी मेंटेनेंस होता है, सेफ्टी के लिए होता है, ऑटोनोमस फंक्शन है, टाइम मैनेजमेंट, टाइमली मैनेजमेंट है, प्लान होता है, क्वालिटी मेंटेनेंस करी जाती है और ऑफिस टीपीएम रहता है, ठीक है। अब बेनिफिट क्या रहेंगे, अब कोई भी प्रोडक्ट अगर रेगुलर उसकी सर्विसेज होगी तो स्मूथ रहेगी, उसका माइलेज बढ़ेगा, है ना, बाइक के अगर कार में अपन बात करें जाए। और यहाँ पर टीपीएम का क्या मैनेजमेंट बेनिफिट है कि इससे कॉस्ट का रिडक्शन होता है, क्योंकि क्वालिटी बेस्ट रहती है, स्मूथ फंक्शनिंग होती है, ब्रेकडाउन कम आते हैं, optimum utilization of the resources होता है, एफिशिएंसी इंप्रूव होती है और हायर प्रोडक्टिविटी और सेफर वर्क अपन एनवायरनमेंट प्रोवाइड करा पाते हैं। अब इंप्लीमेंटेशन की स्टेप्स क्या है, एक तो अपन ने वही कि टॉप मैनेजमेंट को इसके अंदर माइंडसेट क्रिएट करना होता है, उसके बाद एक कमेटी क्रिएट होती है कि इतने टाइम में हम ये एक्टिविटी करेंगे, फिर हम एक पॉलिसी बना देते हैं कि हर छः महीने आठ महीने के अंदर हमारे प्रोडक्ट को चेंज करा जाएगा, फिर इंप्लीमेंट किया जाता है, फिर प्लान किया जाता है, है ना। Implement autonomous maintenance, autonomous maintenance को इंप्लीमेंट कर रहे हैं कि हर तीन महीने आठ महीने बाद आपको पॉपअप आएगा और आपको तब अपनी प्रोडक्ट जो है वो सर्विस कराने, और फिर वो प्लान करके एग्जीक्यूट किया जाता है, मॉनिटर किया जाता है। बेसिकली वही आइडियोलॉजी है, जब हम कोई भी अपने आपका कोई भी व्हीकल है उसको आप जिस तरीके से आ, सर्विस के लिए लेके जाते हैं खुद ही स्वेच्छा से, एक तो गाड़ी खराब हो गई उसके बाद ले जाना, और एक गाड़ी पहले सही है वर्किंग में है और फिर ले जाके उसकी इंप्रूवमेंट कराना, वो टीपीएम के अंदर आ गया। अब क्वालिटी फंक्शन डिप्लॉयमेंट ये फिर से आया है, ये अपन ने वापस वही है कि specific customer quality function deployment, customer के रिक्वायरमेंट को ध्यान में रख के जब हम हमारा प्रोडक्ट आइडेंटिफाई करते हैं, डेवलप करते हैं, तो वो क्वालिटी फंक्शन डिप्लॉयमेंट में आता है। इसके स्टेप्स, ठीक है, शायद से पॉइंट रिपीट हो गया है यहाँ पे, हाँ पॉइंट रिपीट हो गया, ठीक है, और रोबस्ट डिजाइन, ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ, तो यहाँ पे अपनी ये खत्म हो गई है यूनिट, क्वालिटी फंक्शन डिप्लॉयमेंट फिर से आ गया, यूनिट कंप्लीट हो गई है। तो मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये यूनिट आपको कैसी लगी। बहुत इजी और डिटेल में मैंने समझाने की आपको कोशिश करी, फिर भी कहीं कोई गलती रही हो तो feel free to comment, I am happy to help you. खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद and I really appreciate your time. जय हिंद।